आज की स्पेशल रपोर्ट में हम जानेंगे क्या प्रोटीन से वजन कम किया जा सकता है या नहीं? 20 सदी के आगाज में आर्कटिक में एक खोच के लिए निकलने वाले मोहक्किक अलजामिर स्टिफ नेसन ने 5 साल सरफ कोश्ट खा कर गुजारे उसका मतलब ये था कि उनके खाने में 80 फीसद चरवी और 20 फीसद प्रोटीन था एक साल के बाद सन 1928 में स्टेफनेसन ने तकरीबन एक साल तक यही तजरुबा बीस तुबारा नियू यॉर्क के ब्ल्यू यू हस्पताल में किया स्टेफनेसन ने ये तजरुबा इसलिए किया क्यूंके वो इन लोगों को गलत साबित करना चाहते थे जो कहते थे कि इनसान सिर्फ गोश्ट खा कर जिन्दा नहीं रह सकता लेकिन बदकिसमती से दोनों ही तजरुबां के दोरान वह बहुत जल्द बीमार पड़ गए वजह साफ थी स्टेफनेसन चर्बी के बगएर वाली प्रोटीन खा रहे थे इसलिए उन्हें प्रोटीन पॉइसनिंग हो गई यानि ज्यादा प्रोटीन लेने की वज़ा से मुश्किल हो गई स्टेफनेसन ने जब अपनी हुराक में तबदीली की और अपने खाने पीने में प्रोटीन के साथ चर्बी को भी शामिल कर लिया उनकी ये बिमारी फॉरण कम हो गई साल की उमर में मोच से पहले स्टेफनेसन ने कम कार्बोहाइटरेट और कम चर्बी वाले हुराक लेना चारी कर रखी थी स्टेफनेसन का मौमला इन शरुवाती मिसालों में से है जिनके हवाले से कहा जाता है कि ज्यादा प्रोटीन लेने से इनसान की सहित पर बहुत बुरा असर पड़ता है पर के बात एक सभी पुरानी हो गई है लिकिन आज समाना ये है कि लोग प्रोटीन की बार प्रोटीन चेक प्रोटीन बोल्स खाते हैं और ऐसा तब हो रहा है जब ज्यादा तर लोगों को मालूम ही नहीं कि उन्हें कितनी प्रोटीन चाहिए किस तरीके से प्रोटीन लेनी चाहिए कितनी कम या कितनी ज्यादा प्रोटीन हमारे लिए नुकसानदा है पिछली दो दहाईों में दुनिया भर में लोगों में मुटापे के शिकार होने की रफ्तार दुगनी हो गई है लेकिन आज हम अपने खाने पीने के हवाले से ज्यादा बाशाओर भी हो गए हैं पिछले कुछ सालों में हम सफैद ब्रेट की जगा ब्राउन ब्रेट, आटे की ब्रेट और मोटे अनाज से बनी ब्रेट इस्तमाल करने लगे हैं हम फुल क्रीम दूद की जगा खुश्क दूद लेने लगे हैं लोग प्रोटीन बार, प्रोटीन बॉल्स और प्रोटीन शेक लेने के लिए बेताब हैं। बाजार में प्रोटीन सूप से लेकर प्रोटीन सीरियल वाले पैकेट सजी हुए हैं। आज सूबर मार्केट जाएं तो करीने से सजी प्रोटीन मस्तुवाद आपको अपनी दुनिया भर में इसे प्रोटीन सप्लीमेंट्स की मंडी अंदाजन 12.4 अरब डालर की है यानि सहत के हवाले बाशवर अफराद ये मानते हैं कि हमें ज्यादा से ज्यादा प्रोटीन इस्तमाल करनी चाहिए लेकिन अब तमाम माहिरीन का ये कहना है कि ज्यादा प्रोटीन्स वाली ये प्रोडिक्स हमारे लिए खेर जरूरी और जे पर बोज हैं प्रोटीन हमारे जिसम की निशोनमा के लिए जरूरी है स्यादा प्रोटीन वाली चीजें जैसे दूर गोष्ट अंडे मचली डाले हमारा जिसम बनाने के लिए जरूरी है जब हम ऐसी चीजें खाते हैं तो हमारा मेदा उन्हें तोड़कर अमेनू एसिट्स में तबदील करता है, जिसे हमारी छोटी आन जजब करती है। यहां से ये अमेनू एसिट्स हमारे जिगर तक पहुंचते हैं। जिगर ये तैय करता है कि हमारे जिसम के लिए जरूरी एमेनो एसिट्स कौन से हैं उन्हें अलग करके बाकी एसिट बेशाब के जरीय जिसम से खारिश कर देता है 2017 की तैकी की रपोर्ट कहती है कि बरतानिया के 27 फीसद लोग प्रोटीन बार या प्रोटीन शेक इस्तमाल करते हैं चो लोग हफ़ते में दो बार से ज्यादा वर्जिश करते हैं उनको भी मिला लें तो ये तालाद 49 फीसद बनती है लेकिन दिल्चस बात ये है कि उनमें से 63 फीसद को ये नहीं मालूम कि उन्हें ये पोस्ट वर्ट आउट प्रोटीन शेक कितना फाइदा दे रहा है वो ये भी नहीं बता सकते कि उसका कोई असर भी है या नहीं सन 2014 में 36 तहकीकात का नचोड निकाल कर ये कहा गया कि वर्षिश के शुरुआती दिनों में तो प्रोटीन की हुराक लेने का फाइदा होता है लेकिन उसके बाद इसके फाइदे के बारे में वाज़े तोर पर कुछ नहीं कहा जा सकता जैसे जैसे आपको वर्षिश की आदत पढ़ती है प्रोटीन शेक या प्रोटीन बार लेने के फाइदे कम हो जाते हैं महरीन कहते हैं कि ऐसी प्रोटीन की हुराक का फाइदा तब है जब उसे कार्बो हाइडरेट के साथ ले आ जाए हाँ यहाँ यह बात तैया है कि प्रोटीन की हुराक आपके बदन को हलका और फिट रखने में मददकार साबित होती है अब ज्यादा चिसमानी मेहनत करते हैं लेकिन अगर एथलेट्स और जम जाने वालों को प्रोटीन की अजाफी हुराक से फाइदा होता है तो उसका मतलब यह नहीं कि आप भी प्रोटीन सप्लीमेंट्स लेना शुरू कर दें बरतानिया की स्टर्लिंग युनिवरसिटी में खेलों के प्रोफेसर कैवन केप्टिन कहते हैं कि ज्यादा दर लोगों को उनकी जरूरत भर से ज्यादा ही प्रोटीन उनके खाने से मिल जाती है किसी को सप्लीमेंट लेने की जरूरत नहीं रहती आप असानी से अपनी रोज मरा के खाने पीने की चीजों के जरिये मुनासिब मिक्तार में प्रोटीन हासिल कर सकते हैं